तो once again I am back with new video और इस वीडियो में मैं बात करूंगा Deadpool And Wolverine movie के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप लोगों को अगर बैकग्राउंड में कोई नॉइज़ आ रही होगी तो उसे इग्नोर करो, फुल मेरी आवाज़ पे फोकस करो। मैं फटाफट वीडियो बना रहा हूँ और आप लोगों को बता रहा हूँ कि एक्चुअली क्या सीन बताया गया सिनेमाकॉन में। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि Deadpool 3 का सिनेमाकॉन में कुछ ना कुछ बताया जाएगा, तो एक नाइन मिनट का सीन बताया गया Deadpool 3 का सिनेमाकॉन में। तो जो सीन शुरू होता है वो होता है Deadpool से। Deadpool कहता है so I heard Secret Wars is finally gonna introduce, और यहाँ पे कट होता है, फ़ोन की रिंगिंग की आवाज़ आती है और वुल्वरिन धकेल देता है Deadpool को फ्रेम से, यानी कि सिर्फ हमें वुल्वरिन दिखता है। और वुल्वरिन फोर्थ वॉल ब्रेक करता है और ऑडियंस से बात करता है, यानी वो कहता है कि आप लोगों को रिंग बंद करके रखनी चाहिए, आप लोग मूवी थिएटर में हो, ऐसे मतलब फनी सीन है। फिर नेक्स्ट सीन हमें दिखाई देता है कि Deadpool ड्राइव कर रहा है एक कार जहाँ पर बच्चे होते और वो बातचीत वगैरह करता है। फिर हमें Peter दिखाई देता है, Colossus दिखाई देता है Deadpool के साथ, वो लोग बातचीत करते हैं। फिर जो मेन सीन है वो है कि Wade कैप्चर हो जाता है टीवी वालों से और वो डायरेक्ट उठता है टीवी के ऑफिस में, जहाँ पर पैराडॉक्स होता है जो कि टीवी एजेंट है, वो बातचीत करता है Deadpool से और वो Deadpool को बताता है कि एक स्पेशल मिशन के लिए उसे चुना गया है, उसे बचाना है एमसीयू के मेन यूनिवर्स को। और फिर उसे एक Captain America की क्लिप दिखती है जो कि अनसेन क्लिप होती है, हमने अभी तक उसे देखा नहीं है। तो वहाँ पर Deadpool सल्यूट करता है Captain America को। और इतना ही नहीं, इसी के साथ हमें दिखने वाला है थॉर। तो थॉर रोता है Deadpool की बॉडी देखकर, यानी कि ये जो फुटेज होगा वो होगा फ्यूचर का, ऐसे पैराडॉक्स कहता है, यानी कि फ्यूचर में Deadpool मर जाएगा और Deadpool के लिए रोएगा थॉर। तो इस तरीके का सीन बताया जाता है, यानी कि थॉर हमें दिखने वाला है Deadpool 3 मूवी में। फिर लास्ट में Deadpool कहता है I am Marvel Jesus, जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया था। फिर वो कैमरा को टर्न करता है और हॉर्स को कहता है कि मैं जा रहा हूँ डिज्नीलैंड। और फुटेज एंड होता है Deadpool के एक न्यू सुपर हीरो सूट से, यानी कि उसको एक न्यू सुपर हीरो सूट मिलता है। तो इतना ही था जो कि मेन सीन था। I hope कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को डिटेल में इससे जानना है तो मेरे इंस्टाग्राम पे जाओ, वो पोस्ट देख लो, वहाँ पे मैंने डिटेल में लिखा है। फिलहाल मैं बहुत घाई घाई में हूँ, फेस्टिवल का ज़रा सीज़न चालू है तो ज़रा घाई में हूँ, तो मैंने सोचा कि फटाफट आप लोगों को बता दूँ। मैंने आप लोगों को बता दिया मेन मेन चीज़। इसी के साथ आप लोगों को मैं भी बता दूं कि Kevin Feige सर ने कंफर्म कर दिया है कि Deadpool 3 आर रेटेड होने वाली है। तो इतनी सारी डिटेल्स थी Deadpool 3 को लेके। और भी चीज़ कुछ रहेगा तो मैं उस पर ट्राई करता हूँ फटाफट वीडियो लेके आने की। Captain America 4 का न्यू इमेजेस दिखाया गया वगैरह वगैरह, तो मैं ट्राई करता हूँ सेपरेट एक वीडियो बनाने की अलग से। फिलहाल ये एंजॉय करो और शेयर करो, और आप लोगों को मैंने बता दिया। डिटेल में जानना है तो मेरे इंस्टाग्राम पे जाके वो पोस्ट को रीड कर लो, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक करो और कोई बंदा है बंदी वो चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करो। तो मैं मिलता हूँ वैसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then channel को शेयर करो।